इस वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। प्यारे बच्चों एवं प्यारे साथियों, आज हम आप सभी लोगों को class six N C E R T book गणित का तीसरा पाठ पढ़ाने जा रहे हैं। आप सभी लोग इसे ध्यान से समझिए और देखिए। तो ये है कक्षा छः गणित का एनसीईआरटी किताब है, लेसन टू ए, यानी ये तीसरा अभ्यास है। तो देखिए, इसमें हम देखते हैं पहला सवाल कौन सा है। तो देखिए, पहला सवाल यहाँ पर पूछ रहा है, क्या पूछ रहा है? सबसे छोटी पूर्ण संख्या बताइए। तो सबसे छोटी पूर्ण संख्या बताने के पहले हमें ये देखना पड़ेगा कि पूर्ण संख्या कहाँ से चालू होती है, कौन-कौन सी होती है। तो देखिए, ये है पूर्ण संख्या। तो यहाँ पर देख रहे हैं कि पूर्ण संख्या जो है शून्य से प्रारंभ होती है और एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस ऐसे आगे ये बढ़ती जाती है। जितना चाहे उतना आप बढ़ा सकते हैं। तो यहाँ पर हम क्या देख रहे हैं कि सबसे छोटी पूर्ण संख्या कौन सी होगी, जो बाएं तरफ होगा सबसे पहले। तो सबसे पहले यहाँ शून्य है, तो शून्य जो है सबसे छोटी पूर्ण संख्या है। तो हम इसका उत्तर लिख देते हैं, क्या होगा? शून्य। तो ये हमने शून्य लिख दिया। अब चलिए अगला हम प्रश्न देखते हैं। तो देखिए, ये दूसरा प्रश्न है, यहाँ क्या लिखा है देखिए, संख्या रेखा पर निम्नलिखित पूर्ण संख्याओं को प्रदर्शित करो। तो देखिए यहाँ पर हमें जो है कौन कौन सी संख्या दिया गया है, जीरो, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। इसको संख्या रेखा द्वारा प्रदर्शित करना है। तो चलिए हम बताते हैं कि संख्या रेखा कैसे बनाया जाता है। तो सबसे पहले हम एक रेखा खींचेंगे। तो ये हमने रेखा खींच लिया। तो ये रेखा खींचने के बाद हम क्या करेंगे, इसके छोटे-छोटे भाग करेंगे समान दूरी पर। तो चलिए ये समान दूरी पर हमने इसके छोटे-छोटे भाग कर लिए। अब इसमें जो है छोटे-छोटे भाग करने के बाद बाईं ओर से हम शून्य से गिनती प्रारंभ करेंगे और एक, दो, तीन, चार लिखते हुए जाएंगे। तो चलिए हम लिखते हैं संख्या शून्य से प्रारंभ करके। तो ये देखिए हमने शून्य से लेकर सात तक इसमें अंक लिख दिया। तो यही जो है हमारा संख्या रेखा पर जीरो से लेकर सात तक की गिनती को प्रदर्शित कर दिया गया है।
अब आइए अगला सवाल देखते हैं। ये देखिए, अगला सवाल देखिए क्या है यहाँ पर। तीन क्रमागत पूर्ण संख्याओं में पहली और तीसरी का योगफल 28 है, संख्या ज्ञात करो। तो चलिए हम देखते हैं सवाल कैसे लगाते हैं। तो सबसे पहले तो देखिए यहाँ पर हमें मध्य वाली संख्या निकालना पड़ेगा। तो मध्य वाली संख्या देखिए हम कैसे निकालते हैं। तो ये यहाँ पर देखिए मध्य वाली संख्या निकालने के लिए हम क्या करते हैं, दो से हम भाग देते हैं। तो ये हमने दो से भाग दे दिया तो कितना आया, चौदह आया। तो ये चौदह जो आया है ये हमारा मध्य की संख्या हो गया। अब पहले हम मध्य की संख्या लिख लेते हैं नीचे, ये हमने मध्य की संख्या लिख दिया। अब क्या करना है, ये तो हो गया चौदह, ये मध्य वाली संख्या हो गया। अब इसके बाईं ओर इसका हम पूर्ववर्ती संख्या लिखेंगे और दाहिनी ओर अनुवर्ती संख्या लिख देंगे, बस हमारा उत्तर हो जाएगा। अब चौदह का पूर्ववर्ती कितना होता है, तेरह होता है। तो चलिए हम तेरह लिख देते हैं बाईं ओर, तो ये पूर्ववर्ती हो गया। अब दाहिनी ओर इसका अनुवर्ती लिखेंगे तो अनुवर्ती क्या हो जाएगा, पंद्रह हो गया। तो चौदह का पूर्ववर्ती हमने लिख दिया तेरह, क्योंकि पूर्ववर्ती निकालने के लिए घटाना पड़ता है और अनुवर्ती निकालने के लिए एक जोड़ना पड़ता है। तो इस प्रकार से यही जो है हमारा उत्तर हो गया, यानी तेरह, चौदह, पंद्रह, यही संख्याएं हैं। चलिए हम अगला सवाल देखते हैं। अब देखिए ये अगला सवाल है, इसमें क्या लिखा है, तीन क्रमागत पूर्ण संख्याओं में से मध्य की संख्या उनतालीस है, तो तीनों संख्या ज्ञात करो। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, मध्य वाली संख्या दिया गया है तो इसका हमें पूर्ववर्ती और अनुवर्ती लिख करके उत्तर दे देना है। तो चलिए कैसे करते हैं, पहले हम इसको उतार लेते हैं। उनतालीस है तो हमने उनतालीस लिख दिया। अब क्या करेंगे, उनतालीस के बाईं ओर इसका हम पूर्ववर्ती लिखेंगे और उनतालीस के दाहिनी ओर इसका अनुवर्ती लिखेंगे। तो उनतालीस में से एक घटाएंगे तो पूर्ववर्ती आएगा। तो चलो हम पूर्ववर्ती लिखते हैं उनतालीस का, ये हो गया अड़तीस। अब इसके दाहिनी ओर इसका अनुवर्ती लिखेंगे तो एक जोड़ कर लिखेंगे, तो अनुवर्ती इसका लिख दिया हमने चालीस। तो इस प्रकार से ये हमारा अड़तीस, उनतालीस और चालीस, यही हमारा उत्तर हो गया। अब चलिए अगला सवाल देखते हैं।
देखिए ये सवाल है, प्राकृतिक संख्याओं के समूह में किस संख्या के सम्मिलित कर देने से वह पूर्ण संख्याओं का समूह बन जाता है। तो चलिए पहले हम देखते हैं कि प्राकृतिक संख्या क्या होता है। तो देखिए ये है प्राकृतिक संख्या, और प्राकृतिक संख्या देखिए एक से प्रारंभ होता है और अधिकतम मान की ओर बढ़ता जाता है। अब देखिए पूर्ण संख्या कौन-कौन सी होती हैं, तो ये देखिए ये है पूर्ण संख्या। अब पूर्ण संख्या देखिए शून्य से प्रारंभ होता है और दाहिनी ओर बढ़ते हैं तो अधिकतम संख्या की ओर बढ़ता जाता है। तो यहाँ पर देखिए एक चीज़ ध्यान में कि प्राकृतिक संख्या एक से प्रारंभ हो रहा है और पूर्ण संख्या शून्य से प्रारंभ हो रहा है। तो कौन सी संख्या जो है प्राकृतिक संख्या में हमें जोड़ना पड़ेगा कि पूर्ण संख्या में बन जाएगा वो, तो ध्यान दीजिए वो है शून्य, क्योंकि प्राकृतिक संख्या में शून्य नहीं है और पूर्ण संख्या में शून्य है, तो प्राकृतिक संख्या में शून्य भी जोड़ दें तो वह पूर्ण संख्या बन जाता है। तो कहने का मतलब उत्तर क्या होगा, शून्य। तो हम उत्तर लिख देते हैं शून्य। ठीक, इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।